हेलो नमस्कार दोस्तों, तो आप देख रहे हैं जियो news. तो वक्त हो गया है दिन भर की बड़ी खबरों को जानने का। तो उससे पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इसी तरह की देश दुनिया की आप सारी खबरों से रह सके अपडेट। तो चलिए जानते हैं आज दिन भर की बड़ी खबरें। राकेश टिकैत ने कहा, किसान और सरकार के बीच कुछ मुद्दों पर ही सहमति बन पाई है। जी हां, भारतीय किसान यूनियन के राष्ट्रीय प्रवक्ता राकेश टिकैत ने कहा कि किसान और सरकार के बीच सहमति नहीं बन पाई है, लेकिन कुछ मांगों पर सहमति बनी है। संयुक्त किसान मोर्चा को सरकार से उनकी मांगों के लिखित जवाब का इंतजार है। भविष्य की कार्य योजना पर चर्चा करने के लिए ये दिन के बाद में एक बैठक भी करेंगे। केंद्र सरकार ने कहा, जून से नवंबर के बीच 1.26 लाख ज्वेलर्स ने गोल्ड हॉलमार्किंग के लिए कराया पंजीकरण। जी हां, उपभोक्ता मामलों के केंद्रीय राज्य मंत्री अश्विनी कुमार चौबे ने लोकसभा को बताया कि 23 जून से 30 नवंबर तक 1,26,373 ज्वेलर्स ने गोल्ड हॉलमार्किंग के लिए पंजीकरण कराया है। उन्होंने कहा कि सोने के गहनों की अनिवार्य हॉलमार्किंग लागू होने के बाद 1 जुलाई से 30 नवंबर तक करीब 4.29 करोड़ आभूषणों की हॉलमार्किंग की जा चुकी है। सरकार ने कहा, 2030 तक भारत की अपनी तरह का अनोखा स्पेस स्टेशन स्थापित करने की है योजना। जी हां, सरकार ने बताया कि भारत की 2030 तक एक स्पेस स्टेशन स्थापित करने की योजना है जो अपनी तरह का अनोखा अंतरिक्ष स्टेशन होगा। केंद्रीय राज्य मंत्री जितेंद्र सिंह ने राज्यसभा में प्रश्नकाल के दौरान बताया कि 2023 तक भारत की गगनयान भेजने की योजना है। बकौल मंत्री, गगनयान भेजने से पहले 2 मानव रहित मिशन लॉन्च किए जाएंगे। कृषि कानूनों के खिलाफ एक साल से जारी आंदोलन किसानों ने किया स्थगित। जी हां, किसानों ने कृषि कानूनों के खिलाफ साल भर से जारी आंदोलन 5 मांगों पर सरकार की सहमति के बाद स्थगित कर दिया है। किसान नेता गुरनाम सिंह चढूनी ने कहा कि हम 15 जनवरी को समीक्षा बैठक करेंगे। अगर सरकार ने मांगे पूरी नहीं की तो आंदोलन बहाल करेंगे। तो वहीं प्रदर्शनकारियों ने दिल्ली की सीमाओं से टेंट हटाने शुरू कर दिए हैं। जनरल विपिन रावत के निधन के बाद ये है सीडीएस पद के उम्मीदवार। जी हां, सरकार जल्द ही सेना प्रमुख जनरल एमएम नरवणे को सीडीएस पद के लिए जनरल विपिन रावत के उत्तराधिकारी के रूप में उनके असामयिक निधन के बाद घोषित कर सकती है। सीडीएस पद के लिए नरवणे को सबसे योग्य माना जाता है। Indian air force chief air marshal VR Chaudhari और नौसेना प्रमुख एडमिरल आर हरिकुमार ने हाल ही में अपने बलों की बागडोर संभाली है। दोपहर 12:15 पर उतरना था जनरल रावत का हेलीकॉप्टर। 12:08 पर एटीसी से टूट गया था संपर्क। जी हां, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने संसद को बताया कि chief of defence staff general Bipin Rawat और 13 अन्य लोगों के साथ दुर्घटनाग्रस्त हुए हेलीकॉप्टर ने सुबह 11:48 बजे सुलूर एयरबेस से उड़ान भरी थी। सिंह ने आगे कहा कि हेलीकॉप्टर को दोपहर 12:15 बजे उतरना था। सुलूर एयरबेस पर एयर ट्रैफिक कंट्रोल का दोपहर 12:08 बजे हेलीकॉप्टर से संपर्क टूट गया था। बीसीसीआई ने कोहली को खुद वनडे की कप्तानी छोड़ने के लिए दिया था 48 घंटे का समय। जी हां, पीटीआई के अनुसार बीसीसीआई ने विराट कोहली को स्वेच्छा से भारतीय वनडे टीम की कप्तानी छोड़ने के लिए 48 घंटे का समय दिया था, लेकिन उन्होंने अपने पद से इस्तीफा नहीं दिया। बीसीसीआई ने ट्वीट किया था कि All India Senior Selection Committee ने रोहित शर्मा को एक दिवसीय और T20 international दोनों टीमों का कप्तान बनाने का फैसला किया है। कैसा लगा ये वीडियो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल gov news को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं। और हमारे ओल्ड और लेटेस्ट वीडियोस देखने के लिए हमारे प्लेलिस्ट और कम्युनिटी टैब को ज़रूर चेक करें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आपका शुक्रिया।